हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो और यूटूब चैनल, सेफटी मेनेजमेंट श्टडी फ्रेंड्स, आज मैं अपने यूटूब चैनल के कॉमेंट्स पर रहा था तो उसमें मुझे ऐसा कॉमेंट्ट मिला, जिस पर मुझे लाग कि डिसकस करना चाहिए हमें क्योंकि उसे मैं काफी कुछ जानने को मिलेगा, तो आईये देखते हैं, यह कौन सा कॉमेंट है तो एक्चुली यह कॉमेंट किया है, सूफियान खान ने, तो आईये एक बर पढ़ते हैं, यह कॉमेंट क्या है इन्होंने कहा है सर PPE सबसे last में क्यों आता है बलकि first safety है फिर भी PPE last में क्यों बताया जाता है और PPE से पहले क्या क्या आता है उसके बारे में बताईए एक्चुलीन का कहना यह है कि जब भी हम किसी भी hazard को control करने की बात करते हैं तो सबसे last में PPE पे जाते हैं हमें जब भी precautions में जड़ लेते हैं तो PPE को last में रखते हैं उससे पहले काफी चीज़े हम follow करते हैं तो उससे पहले हम क्या क्या follow करते हैं इन्हीं के बारे में इन्होंने पूछा है और PPE को last में क्यों consider करते हैं इसके बार में पूछा है तो इसी पर हम discuss करेंगे और जाएंगे कि सबसे best way क्या है hazard को control करने का तो किसी भी risk को control करने का सबसे best way क्या है इसी के बार में जानेंगे तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं I think कि आप सभी को पता होगा hierarchy of hazard control और risk control क्या होता है तो यह एक method है एक step है जिसको follow करते हुए हम किसी भी hazard को control करते हैं suitable precaution measure apply करते हैं तो इसे हम discuss करेंगे इसी के दोरान हम यह भी जान पाएंगे कि PPE को सबसे last में क्यूं consider करते हैं PPE हमारा सबसे last option क्यूं होता है तो चलिए जानते हैं तो जैसे कि कोई भी hazard हो उसे control करने के लिए हम precautions measure लेते हैं तो किस step में लेंगे किस level पे लेंगे precaution measure यह decide करता है हमारा hierarchy of hazard control तो चलिए अब मैं आप सभी को इन पांचों methods का एक एक करके मतलब समझाता हूं और फिर finally से example की health से भी हम समझेंगे तो जो सबसे पहला method है elimination elimination का मतलब होता है remove यानि कोई भी hazard है उसे totally remove कर देना जो भी risk का level है उसे zero कर देना यानि इस method में कोई भी risk बचता नहीं है और जो second is substitution इसका मतलब होता है replacement यानि कोई भी hazard है जो की highly hazardous है उसे low hazard में replace कर देना जो भी हमारा risk का level high है उसे low कर देना तो इसमें risk का level low होता है लेकिन totally remove नहीं होता है और जो third है engineering control जैसे की कोई भी equipment है जैसे की हमारा grinder हो गया, cutter हो गया और भी जितने भी moving parts machinery है तो उन पर guard rail लगाना उस पर guard लगाना engineering के help से और auto cut system लगाना ताकि कोई भी fault हो तो हमारा जो भी machinery है वो auto cut यानि automatic बंद हो जाए और जो fourth है administrative control यानि management control इसमें हम worker को training देते हैं safe system of work apply करते हैं जैसे की risk assessment हो गया permit to work हो गया तो ये सारे चीज़े हम administrative control में apply करते हैं और जो finally हमारा risk बच जाता है जो residual risk होता है उसे हम personal protective equipment को पहन के wear करके control करते हैं उसे हम बचते हैं तो सबसे last में हमारा PP ही जाता है तो चलिए अब example की help से समझते हैं तो चलिए अब finally हम example की help से समझते हैं किसे कैसे implement करना है तो suppose कि कोई भी एक hazard है जैसे कि manual handling है manual handling एक hazard है इसे हमारे back pain injury ये सब हो सकता है back injury ज़्यादा होता है तो इसे हम कैसे बच सकते हैं तो सबसे जो पहला method है elimination यानि totally hazard को remove कर देना जो manual handling है इसे totally remove कर देंगे वहाँ पर हम fork lift यूज कर सकते हैं mechanical loading कर सकते हैं तो इसे क्या होगा हमारा पूरी तरह से hazard जो हमारा manual handling जो hazard था वो totally remove हो चुका है उसे हमें कोई भी injury नहीं होगा back pain से related तो ये हमारा पहला method elimination है जो कि सबसे perfect होता है hazard को control करने के but हम elimination method हर जगे apply नहीं कर सकते हैं suppose एक hazard है electricity electricity ये इतना ही हमारे लिए useful है उतना ही hazardous भी है तो suppose कि हमें confined space में electricity use करना है तो उसे हम eliminate नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमें use करना ही है electricity का वापे आप सकता है काम है हमें उसी से तो कैसे eliminate कर सकते हैं उसके भीना हमारा काम नहीं चल पाएगा तो उसके लिए हम second method देखेंगे जो हमारा substitution है यानि replacement highly hazardous है low hazardous equipment या जो भी electricity हमारा है उसे replace कर देना तो यहाँ पे हम 2500 volt की नहीं उसकर करके हम DC वाले electricity यूज करेंगे जो की 24 volt का आता है हमारा battery से हम यूज कर सकते हैं उससे हमें भी sufficient illumination या lighting मिल सकता है तो यहाँ पे हम 2500 volt यूज ना करके 24 volt यूज करेंगे तो यह हमारा हो गया substitution यानि replacement हमारा जो high risk था और low risk में convert हो चुका है तो यह हमारा second method है अब देखिए engineering control तो जैसे कि हमारा tool एक है मानले कि यह grinder है तो grinder हो या cutter हो उसे हम cutting करने वाले हैं rod को तो उसे हम ना ही illuminate कर सकते हैं क्योंकि हमें cutting करना ही है और उसमें substitution भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो भी cutting होता है जो भी grinding होता है तो यह 24 volt पर या low electricity पर नहीं कर सकते हैं तो इसमें substitution भी नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए हम सबसे perfect engineering control लगा सकते हैं यानि जो भी हमारा grinder है cutter है उस पे अच्छे से guard दे सकते हैं जो भी हमारा electricity system है उसमें auto cut लगा सकते हैं ताकि कोई भी fault हो तो automatic electricity cut हो जाए तो यह हम यहाँ पे suitably लगा सकते हैं engineering control अब suppose कि मैं 2500 volt की electricity use करना है तो हम अपने worker को train कर सकते हैं जिसमें की administrative control हमारे help करेगा management help करेगा worker को training देगा और suitable risk assessment करेगा ताकि हम hazard को identify कर सके अच्छे से permit होगा तो यह सारे administrative control से हम उस hazard पे काबू पास सकते हैं अब जो finally हमारे hazard बच गया तो हम personal protective equipment use कर सकते हैं तो जो उन्होंने question किया था जो हमें पहले आपको दिखाया comment तो उन्हेंने करा था कि PPE को हम last में क्यों लेते हैं तो PPE हमारे hazard को control नहीं करते हैं जैसे कि suppose कि हम electricity यूज कर रहे हैं तो अगर हम hand gloss पायान लेते हैं तो electricity खतम तो नहीं हो जाती है नहीं वह minimize होगा electricity हमारे always present रहेगा तो यह जो PPE हमारे hazard को remove या eliminate कुछ भी नहीं करता है यह केवल एक barrier यानि एक rook out बनाता है workers के और hazard के बीच में hazard already मौझूद होता है जैसे कि हम full body harness point के height पे काम करते हैं तो suppose कोई worker गिरता है तो जमीन पे तो नहीं गिरेगा PPE उसे रोक लेगा full body जो harness है लेकिन फिर भी उसे चोट लगने के chance होंगे उसके बाजू वह गर छिल सकता है कमर दब सकता है तो यह सारे इसके PPE करका लिए कि drawbacks है यानि इसके नुकसान है तो PPE को हम सबसे last में रखते हैं क्योंकि PPE से हमारे hazard कभी भी control नहीं होता है बस एक verification होता है उसमें record बनता है और कुछ नहीं बस यह PPE का use है इसलिए हम PPE को last में consider करते हैं तो I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा So thank you for watching, thanks